आज हम बनाएंगे बहुत ही बढ़िया टेस्टी सी कढ़ी एकदम झटपट। तो चलो देखते हैं कैसे बनेगी ये कढ़ी। तो इस कढ़ी को बनाने के लिए सबसे पहले तो हम अपना कढ़ी का जो घोल होता है, जो बेस होता है, वो तैयार करेंगे। और हम बना रहे हैं पकौड़ी वाली कढ़ी, बिना लहसुन प्याज की कढ़ी। करवा चौथ में स्पेशली व्रत तोड़ते हैं तो व्रत के बाद खाते हैं हमारे यहाँ शाम को खाना, उसमें कढ़ी खाई जाती है। तो व्रत वाली जो कढ़ी होती है उसमें हम लहसुन प्याज नहीं डालते हैं। तो अब हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हमने लिया है चार बड़े चम्मच बेसन और इसमें डाल रही हूँ छः से सात बड़े चम्मच दही। दही बहुत ज़्यादा खट्टा है तो आप कम ही डालें। और अब बेसन और दही को इस तरीके से अच्छे से पहले हम मिला लेंगे। आप हाथ या चम्मच का यूज़ कर सकते हो, विस्कर है तो बहुत अच्छी बात है, इससे लम्प्स नहीं आते हैं हैंड विस्कर से। और अच्छे से मिला देने के बाद में इसी में हम डाल लेंगे थोड़ी सी हल्दी पाउडर। यहाँ पर तीन से चार लोगों के लिए कढ़ी बन जाएगी आराम से। एक टीस्पून हमने नमक डाल लिया है, थोड़ी सी हल्दी डाल ली है। हल्दी आप अपने हिसाब से, अगर आपको ज़्यादा गाढ़ा रंग चाहिए कढ़ी का एकदम पीला, तो आप उस हिसाब से डाल सकते हो। अब यहाँ हम नॉर्मल पानी डालेंगे। तो इसमें डालूंगी मैं टोटल तीन ग्लास के लगभग पानी। एकदम पतला घोल बना के तैयार करेंगे। उससे आप कढ़ी को ज़्यादा लंबे समय तक पका सकते हो और कढ़ी में सौंधापन आएगा, कढ़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। अब हमने एक पैन ले लिया है, आप चाहो तो कढ़ाई भी ले सकते हो, लेकिन हम आगे बताएंगे इस तरीके से बनाओगे तो जल्दी बन जाएगी। इसमें सरसों का तेल डाला, तेल गर्म हो गया तो मेथी दाना डाल दीजिए, गैस की फ्लेम धीमी कर लीजिए, सूखी लाल मिर्च डाल दीजिए दो से तीन। मेथी और मिर्ची को अच्छे से पकने दीजिए। उसके बाद इसमें हींग डालिए। ये सारे इंग्रेडिएंट बहुत ज़रूरी हैं एक अच्छी कढ़ी के लिए। जैसे ही मेथी भून जाए तो हम इसमें जब सारी चीज़ तो करी पत्ता भी डाल लेंगे। करी पत्ते से इसमें बहुत ही अच्छी फ्रेशनेस आती है, अच्छा सा टेस्ट आता है। अगर करी पत्ता नहीं है तो ना डालें। और अब हम ये घोला हुआ जो हमने रखा था दही बेसन का घोल इसमें डाल देंगे। साथ ही साथ जो नीचे रह गया है थोड़ा बेसन, उसमें हम आधा गिलास पानी डाल के और डाल देंगे। और अब यहाँ पर इसे जब तक उबाल नहीं आ जाएगा मीडियम फ्लेम रखते हुए तब तक इसे हम चम्मच से चलाते रहेंगे, इससे कढ़ी फटेगी नहीं। तो अब हम यहाँ पर फिर से हमने उसी कटोरे में ले लिया है आधा से एक कटोरी के बीच में जो है बेसन, इसमें थोड़ा नमक डाला है, थोड़ी सी हल्दी डाली है, थोड़ा सा अजवाइन क्रश करके डाल लेंगे, अजवाइन ऑप्शनल है। और अब थोड़ा सा पानी डालते हुए इसका एकदम गाढ़ा घोल बना के तैयार करेंगे। थिक बैटर बनाएंगे। अजवाइन इसलिए डाला है, बेसन की चीज़ें हैं, डाइजेस्ट होने में प्रॉब्लम होती है तो अजवाइन जो है पाचन का काम करती है, बहुत अच्छे से बेसन को डाइजेस्ट करा देगी। तो अब देखो इस तरीके का हमें एकदम मोटा बैटर चाहिए। और अब हम इसे हाथ से इसमें गर्मा गर्म तेल में इसकी पकौड़ियाँ बना लेंगे। तो देखो कुछ इस तरीके का है।
और हाथ से ही बनाएंगे हम इसे। तो इस तरीके से आप इसमें बैटर जो है डालते जाओ तेल में, और आप चाहो तो तेल में थोड़ा, सॉरी बैटर में आप थोड़ा सोडा मिला सकते हो, जिससे आपकी जो पकौड़े हैं बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट सॉफ्ट बने। अगर आपको प्याज वाले पकौड़े खाना है तो आप इसी बैटर में बारीक कटा हुआ अदरक, हरा धनिया, हरी मिर्ची और प्याज वगैरह डाल सकते हो। अब यहाँ पर देखो पकौड़ियाँ अच्छे से फूल रही हैं और इनका अच्छा सा कलर आ गया है, ये पक चुकी हैं। तो क्या करेंगे, डायरेक्ट इन पकौड़ियों को सीधे हम कढ़ी में ही डाल देंगे जाके, क्योंकि हमारी कढ़ी जो है वो पक रही है, धीरे धीरे उबल रही है। ऐसा करने से क्या होता है, पाँच मिनट तक हम और पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर इस पकौड़ियों के साथ में कढ़ी को, जिससे जो हमारी कढ़ी है उसमें थिकनेस भी अच्छी आएगी और ये पकौड़े बिल्कुल रुई जैसे नरम हो जाएंगे, घी को सॉरी कढ़ी को अंदर तक पी लेंगे। अब हमने जो है कढ़ी हमारी पक गई है तो साइड में रख दिया है। एक लिया है तड़का पैन, इसमें डाल रही हूँ घी, आप इसकी जगह तेल ले सकते हो। घी को बस हमें पिघला लेना है, ज़्यादा गर्म नहीं करना है। इसके बाद इसमें हम डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर और अब ये तड़का हम तुरंत ही डाल देंगे कढ़ी के ऊपर और मिला देंगे। तो बहुत ही अच्छा सा रोगन और टेस्ट आएगा। आप चाहो तो जीरा का तड़का भी लगा सकते हो। बाद में कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और आपकी जो मज़ेदार एकदम कढ़ी है वो तैयार है। करवा चौथ में बनाओ या नॉर्मल दिनों में बनाओ, खा के मज़ा आए।